महाराश्ट्रों में चल रही राजनीती खलचल पर पूरे देश की नजर है दरसल शिवशेना के विदायक एक नाजशिंदे के नेतरुत्व में कई विदायकों ने पार्टी के खिलाफ बगावत का बिगुल फूंग दिया फिलहाल महाराश्ट्र सियासी संकट से गुजर रहा है इस दोरान आदित्य ठाकरे के ट्विटर अकाउंट का ये स्क्रीन शॉट शेर किया जा रहा है कई मीडिया संगठनों ने ये स्क्रीनशॉट शेर करते हुए दावा किया कि आदित्य ठाकरे ने ट्विटर बायो में से मंत्री शब्द हटा लिया है RSS के मुख पत्र और्गनाइजर वीकली ने ये स्क्रीनशॉट इसी दावे के साथ ट्वीट किया वहीं ये स्क्रीनशॉट शेर करने वालों में जन की बात दे टाइम्स ओफ इंडिया, न्यूस नाइन, पुणे मिरर, मीट दे, फॉस्ट इंडिया न्यूस, नवभारत टाइम्स, पंजाब केसरी, जी ट्वेंटिफोर तास शामिल है ये स्क्रीनशॉट भाजपा हर्याना आईटी सेल के प्रमुक अरूर यादव और राजनीतिक रणनीतिकार और टिपणीकार अमिताब तिवारी ने भी ट्वीट किया है इन सब में पीछे न रहते हुए कई बड़े मीडिया आउटलेट से जुड़े पत्रकारों ने भी ये स्क्रीनशॉट शेर किया जिसमें धपूरे मिरर के पत्रकार अली शेक, दे न्यू इंडियन एक्स्प्रेस के पत्रकार सुधिर शुर्यवनसी, जी न्यूस के पत्रकार संजय यादव, न्यूस एजनसी एनाई की संपादक पायल महता, न्यूस 18 यूपी की उप संपादक और एंकर आस्था कौशिक शामिल है, लेकिन आल्ट न्यूस ने चानबीन के दौरान पाया कि आदित्य ठाकरे के बायो में कोई बदलाव नहीं किया गया है, इंटरनेट वेबेक मशीन पर सर्च करने से आल्ट न्यूस को उनके ट्विटर प्रोफाइल के कई पुराने आर्काइव्स मिले, इन में से किसे भी आर्काइव में उनके ट्विटर बायो में मंत्री लिखा हुआ नहीं है, जैसे कि 13 जून 2022 के इस आर्काइव में आदित्य ठाकरे के ट्विटर बायो में मंत्री लिखा हुआ नहीं है, ध्यान दे कि महराश्रों में राजनीतिक विवाद 20 जून को शुरू हुआ थ दिसंबर 2020 में आदित्य ठाकरे की नियूकती बत और कैबिनेट मंत्री हुई थी लेकिन उनके ट्विटर बायो में पहले भी मंत्री शब्द नहीं था यानि अब समझ विगए होंगे कि मीडिया संगठनों और पत्रकारों ने आदित्य ठाकरे के ट्विटर अकाउंट का स्क्रीन शब्द शेर कर जूठा दावा किया कि उन्होंने अपने ट्विटर बायो से मंत्री शब्द हटा लिया है जबकि उन्होंने अपने ट्विटर बायो में मंत्री लिखा ही नहीं था